And welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं GAIL india limited के बारे में। और गाइस काफ़ी इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखना। और गेल इंडिया में हमें काफ़ी अच्छे ब्रेकआउट्स भी मिले हैं और काफ़ी सस्ता स्टॉक है। और गाइस ऐसे ही सस्ता स्टॉक आपको और देखना है तो हमने पूरी केस स्टडी की है अनिल अंबानी के दो बड़े-बड़े स्टॉक्स के बारे में। पहला रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर, फिर दूसरा है रिलायंस पावर। तो उन दोनों के बारे में हमने काफ़ी एक इंटरेस्टिंग वीडियो बनाया है, कैसे अनिल अंबानी ने कमबैक कर रहे हैं उन दोनों स्टॉक्स के सहारे, कैसे वो ऊपर आने की कोशिश कर रहे हैं और अनिल अंबानी कैसे कोशिश कर रहे हैं उन दोनों स्टॉक्स के जो, उन दोनों स्टॉक के ऊपर जो लोन है उन्हें दूर करने की। तो गाइस काफ़ी इंटरेस्टिंग वो वीडियो है, आप मेरे सेकंड चैनल पे जाके देख सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो आज हम बात करने वाले हैं GAIL india limited के बारे में। काफ़ी अच्छा स्टॉक है और हमें ब्रेकआउट्स भी मिले हैं और आज अच्छा परफॉर्म भी ये स्टॉक कर रहा है और आगे भी ये ऐसे ही परफॉर्म करते रहेगा। तो गाइस काफ़ी इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है और वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो GAIL india limited current price की अगर बात करूँ, एक सौ छत्तीस रुपये का स्टॉक का करंट प्राइस चल रहा है और देखा जाए तीन रुपये बीस पैसे तक स्टॉक बढ़ गया है टू पॉइंट फोर्टी वन परसेंट के हिसाब से। तो कल ही मैंने बोल दिया था, कल ही मैंने एक पैटर्न आपको बताया था, पैटर्न में हमें ब्रेकआउट मिला था और ब्रेकआउट के बाद एक लेवल हमने बोला था, उस लेवल को भी इसने ब्रेक किया था। तो इसके बेसिस पे मैंने कल बोला था कि गाइस अगर इंट्राडे करना चाहते हो या फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक को जितना जल्दी हो सके खरीद लो, क्योंकि जितना जल्दी आप खरीदोगे उतना तगड़ा रिटर्न आप इसमें कमा सकते हो। तो GAIL india limited में यही आज हुआ, एक अच्छा मोमेंटम हमें ऊपर की ओर देखने को मिला और वही आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं कि इसका बिग टारगेट क्या हो सकता है। तो गाइस कल की अगर बात करूँ तो कल में आप देख सकते हो पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर हमने कल एनालिसिस किया था और हमने इस पैटर्न के बारे में डिस्कस किया था और हमें मिला था यहाँ पर ब्रेकआउट। और ब्रेकआउट के बाद मैंने क्लियरली बोल दिया था कि ये बिल्कुल इस अगर ए लेवल को तोड़ता है तो बड़ा मोमेंटम आ सकता है और वन थर्टी सेवन का टारगेट आप रख सकते हो। और अभी करंट पे अगर देखा जाए एक सौ छत्तीस पे तो ये ट्रेड कर ही रहा है और एक सौ सैंतीस तक ये क्लोजिंग दे ही देगा, क्योंकि अब मार्केट भी काफ़ी ऊपर तक चले गया है और मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पे जाने की कोशिश कर रहा है, तो ये भी ऊपर जाने की कोशिश करेगा। तो ये टारगेट रहा हमारा शॉर्ट टर्म का। और देखा जाए एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से जो हमने और सोचा था, कैसे मैंने सोचा था कि ये वहाँ तक जा सकता है, तो यहाँ पर हमने एक ट्रेड यहाँ पर देखा था, एक डब्ल्यू पैटर्न यहाँ पर बन रहा था और हम कह सकते हैं इसे डबल बॉटम भी। और देखा जाए तो यहाँ पर हमें मिल गया था ब्रेकआउट, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी एक रिजेक्शन था इस लेवल पे और यहाँ पर ब्रेकआउट मिला था, तो ये स्टॉक बिल्कुल 137 तक तो जाना ही जाना था। अगर गाइस ये इसे भी अगर यहाँ पर ब्रेक करता है तो काफ़ी बड़ा मोमेंटम आ सकता है और स्टॉक बड़े-बड़े टारगेट्स अचीव कर सकता है और टारगेट्स हमारे बड़े-बड़े रहने वाले हैं। हमने बड़ा टारगेट तो 200 का रखा है, मैं किसी और दिन इस पर एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, बट शॉर्ट टर्म के टारगेट 160, 170 के आप रख सकते हो या एक सौ उनसत्तर के टारगेट भी आप रख सकते हो। तो गाइस ये रहा था, ये जो एनालिसिस हमने किया था ये काफ़ी सोच समझ कर किया है। अगर देखा जाए तो यहाँ पर स्टॉक ने एक ब्रेकआउट दिया था, ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर गया था, फिर नीचे दो बार सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, यहाँ पर डबल टॉप बना, डबल बॉटम बना के फिर गाइस फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर ये नीचे आया और यहाँ पर सपोर्ट लिया। तो इस लेवल को इसने ब्रेक किया था तो ये नीचे आना ही था, तो इस लेवल तक आया और काफ़ी दिनों तक इसने इसी के अंदर काम किया, इसी लेवल के अंदर इसने काफ़ी दिनों तक काम किया और हम वेट कर रहे हैं अब इस लेवल को ब्रेक करने का। और जैसे ये ब्रेक करता है एक सौ सैंतीस के टारगेट को अगर ये अचीव कर देता है और ब्रेक कर देता है तो 160 170 तक ये स्टॉक जाएगा ही जाएगा। तो गाइस सिंपल सी स्ट्रेटेजी है, सिंपल सा एनालिसिस है, बिल्कुल आप इसमें बड़े टारगेट अचीव कर सकते हो। तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाएगा तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर सात रुपये पचपन पैसे तक स्टॉक यहाँ पर ट्रेड यहाँ पर रिटर्न दिया है सात रुपये पचपन पैसे का। और देखा जाए तो five point eighty eight percent तक के रिटर्न स्टॉक ऑलरेडी दे चुका है। एक महीने के टाइम फ्रेम की अगर मैं बात करूँ तो एक महीने के टाइम फ्रेम पर भी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं, सात रुपये पंद्रह पैसे का वही है। और छः महीने के टाइम फ्रेम पर देखा जाए तो स्टॉक गिरा था, लगभग चौदह रुपये पैंतीस पैसे तक स्टॉक गिर गया था और ये वहीं पे जाने की फिर से कोशिश करने को कर रहा है और minus nine point fifty four percent के हिसाब से ये गिरा है। सो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक ओपन हुआ था एक सौ तैंतीस रुपये पचानवे पैसे के प्राइस पे, हाई लगाया था एक सौ छत्तीस रुपये पचास पैसे का और लो लगाया था एक सौ बत्तीस रुपये पचपन पैसे का। मार्केट कैप अगर बताऊँ साठ पॉइंट उनचालीस हज़ार का मार्केट कैप है और मार्केट कैप के हिसाब से पता चल जाता है कि एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आता है और बिल्कुल ये मिड कैप स्टॉक ही है। पी रेशियो अगर देखा जाए सिक्स पॉइंट फोर्टी सेवन का पी रेशियो है और डिविडेंड की अगर बात करूँ four point seventy nine seventy eight percent का डिविडेंड भी स्टॉक देता है। तो डिविडेंड के मामले में भी स्टॉक दमदार है गाइस। और वही हम बात करें अगर इसके हाइस की और लो की, तो हाई अगर देखा जाए एक सौ इकहत्तर रुपये तीस पैसे का आप हाई यहाँ पर देख सकते हो, एक सौ चौबीस रुपये पच्चीस पैसे का लो भी आप यहाँ पर देख सकते हो। सो हाई हमारा टारगेट रहने वाला है। सो बात करेंगे रेजिस्टेंस लेवल्स और सपोर्ट लेवल्स की, तो रेजिस्टेंस लेवल अगर देखा जाए एक सौ चौंतीस रुपये बारह पैसे का है, सेकंड रेजिस्टेंस लेवल एक सौ पैंतीस रुपये तिरतालीस पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल एक सौ छत्तीस रुपये उनसठ पैसे का दिख जाएगा। और सपोर्ट लेवल्स की अगर बात करें तो फर्स्ट सपोर्ट लेवल एक सौ इकतीस रुपये सत्तावन पैसे का है, सेकंड सपोर्ट लेवल एक सौ तीस रुपये तैंतीस पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल एक सौ उनतीस रुपये जीरो दो पैसे का देखने को हमें मिल रहा है। तो सपोर्ट लेवल और रेजिस्टेंस लेवल हमने दोनों ही डिस्कस कर लिया, बढ़ेंगे आगे। और प्राइस परफॉर्मेंस भी हम देखेंगे तो प्राइस परफॉर्मेंस भी अच्छा खासा इंक्रीमेंट इसमें हो रहा है। और वन वीक का देखा जाए तो two point eighty four percent तक का प्राइस परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। और देखा जाए वन मंथ का तो two point eighty four percent है और थ्री मंथ्स का माइनस में है, minus seventeen point forty three percent, year on half का five point twenty eight twenty six percent, one year का फाइव पॉइंट एटीन परसेंट और देखा जाए थ्री ईयर्स का तो minus twenty two point ninety eight percent दिख जाएगा। सो अब बात करेंगे गाइस प्राइस परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर सॉरी गाइस ट्रेड वैल्यू की हम बात कर रहे हैं तो ट्रेड वैल्यू भी अच्छा खासा बढ़ा है और मैंने कल ही बोला था कि ये वन करोड़ के अबव जा सकता है और वही हुआ, एक करोड़ के आसपास ये ट्रेड वैल्यू चले गया तो काफ़ी बड़ी बात है। और तिहत्तर लाख के समथिंग का यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी है और ट्वेंटी सेवन लाख के समथिंग का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू है। और सॉरी गाइस ट्वेंटी थ्री लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और ट्वेंटी सेवन लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन वीक के एवरेज में सेवेंटी फोर लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और थर्टी फोर लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन मंथ के एवरेज में नाइन्टी नाइन लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और फोर्टी सेवन लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने आपको मिल जाएगा। सो जो ट्रेड वैल्यू और जो वॉल्यूम्स है यहाँ पर काफ़ी दमदार है। अब बात करेंगे कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े, तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी यहाँ पर काफ़ी तगड़े दिखाई दे रहे हैं क्योंकि 82% जो लोग हैं बिल्कुल बाय के लिए कह रहे हैं, 18% जो लोग हैं सेल के लिए कह रहे हैं और 0% लोग ही है जो होल्ड के लिए कह रहे हैं। तो यहाँ पर बायर्स और यहाँ पर सेलर्स काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं और रेवेन्यूज़ भी अच्छा खासा बढ़ा है। 2021 की अगर बात करूँ तो रेवेन्यूज़ गिरा था लगभग, यहाँ पर है रेवेन्यूज़ का सत्तावन हज़ार के आसपास, सत्तावन हज़ार तीन सौ इकहत्तर रुपये के आसपास का है और हाईएस्ट इसका 2019 में लगाया था इसने छिहत्तर हज़ार एक सौ नब्बे करोड़। और वही गाइस अगर बात करूँ नेट प्रॉफिट भी तो 2017 से बीस तक अच्छा बढ़ा, बट 2021 में नीचे की ओर आ गया। सो गाइस यहाँ पर अब बढ़ते हैं आगे और देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या कुछ कहता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर देखा जाए 51.85% की होल्डिंग जो है प्रमोटर्स की है और एफआई की होल्डिंग 18.36% की है और डीआई की होल्डिंग 25.66% की और पब्लिक होल्डिंग है 4.14% की। सो गाइस यहाँ पर होल्डिंग के मामले में भी हमने बात कर ली है। तो स्टॉक अच्छा है, बिल्कुल आप इन्वेस्ट कर सकते हो, ब्रेकआउट है, 170 200 का टारगेट रखना चाहिए। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.